अब पोजिशन पर पियूश गोईल का बड़ा बयान सामने आया है इस स्पीकर किसी पार्टी का नहीं होता है पोजिशन के डिप्टी स्पीकर की रिवायत नहीं है पियूश गोईल ने इस बात को वाज़े क्या है और अपोजिशन वारवा इस बात को आज जिक्र कर रहा है क अगर यहां स्पीकर के डिप्टे स्पीकर अगर पोजिशन से बनाया जाता है तो स्पीकर के नाम पर आम सहमती बना सकता है इंडिया ब्लॉक ये बात बार बर कहीं जा रही है प्यूश गोईलेस बात पुस्त रेसे नकार दिया है कि डिप्टे स्पीकर को लेका पोजिशन का कि नाम सामने आएका ऐसी कोई रिवायत नहीं है कि अध्याग उपाद्यक्ष कौन होगा वो पहले तैकरे फिर अध्यक्ष के लिए समर्तन मिलेगा इस पकार की रादनीती को हम की निंदा करते हैं और मुझे लगता है कि अच्छी परंपरा ये रहती के लोकसभा निर्विरो एक सर्वसमति से अध्यक्ष चुनता तो लोकसभा की भी मर्यादा अच्छी रहती सभी पक्ष का उसमें योगदान रहता और स्पीकर वैसे भी किसी सत्तारूट पार्टी या विपक्ष का नहीं होता है वो पूरे सदन का होता है वैसे ही उपाद्यक्ष में कोई पार्टी या दल का नहीं होता है पूरे सदन का होता है और इसे उसमें सदन की सहमति हो ऐसे शर्टों के आदार पर किसी एक पर्टिक्लर व्यक्ति या पर्टिक्लर पक्ष का ही उपाद्यक्षो वो लोकसभा की कोई परंपरा में नहीं बैठता है बने वालता है